डिस्कशन स्टार्ट करने से पहले ना एरिस्टोटल का एक कोट है, हम देखो वही हैं जो हम बार बार करते हैं। जो एक्सीलेंस है ना वो एक एक्ट नहीं है बल्कि एक आदत है, एक हैबिट है। इसका मतलब देखो ये है, हमारे एक्शंस और हैबिट्स हमें डिफाइन करती हैं। जो हम बार बार और कंसिस्टेंटली करते हैं ना वही हम बन जाते हैं। आप एग्जाम्पल देखिए, जो एथलीट डेली मेहनत से प्रैक्टिस करता है वो उस एथलीट से बेटर होगा जो कभी-कभी एफर्ट डालता है। उसी प्रकार से वो स्टूडेंट्स जो कंसिस्टेंटली पढ़ता है, कंसिस्टेंटली रिवाइज करता है, कंसिस्टेंटली प्रैक्टिस करता है क्वेश्चंस की, वो उस स्टूडेंट से बेटर परफॉर्म करेगा जो सिर्फ एग्जाम से पहले कुछ समय के लिए पढ़ता है या कभी-कभी प्रैक्टिस कर लेता है। समझ गए? एक्सीलेंस देखो कोई एक टाइम का इवेंट या एक ब्रिलियंट एक्ट नहीं है, बल्कि कंसिस्टेंटली जिस चीज को बार-बार करेंगे तो अपने आप एक्सीलेंस आ जाएगी। देखो सबसे रेलेवेंट एग्जाम्पल तो मैं आपको अपना देना चाहूंगा। यूट्यूब पे आप देख सकते हो सर्च मार के 2016 की वीडियोस जब मैंने पढ़ाना स्टार्ट किया था, जब एडिटोरियल डिस्कशन स्टार्ट की थी, तब से लेके अभी तक मुझे अपने आप में इतना इम्प्रूवमेंट महसूस होता है। क्यों? क्योंकि लगातार 8 सालों से ये चीज़ मैं कर रहा हूँ, दिन प्रतिदिन डेली कुछ ना कुछ नया सीखने को मिलता है। तो इस वजह से जो डिस्कशन है वो इतनी ज़बरदस्त हो पाई है और अभी भी इम्प्रूवमेंट का बहुत स्कोप होगा, आने वाले सालों में आप और भी ज़्यादा देखने को, आपको देखने को मिलेगा। तो जब देखो आंसर राइटिंग स्टार्ट करो, थोड़े से आंसर्स में आपकी दिखते हों, कम मार्क्स हो, तो निराश कभी मत होइएगा, बस कंसिस्टेंट रहिएगा, बार बार प्रैक्टिस कीजिएगा, over the period of time उसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। डेट आज की 12 अप्रैल है। तीन इश्यूज डिटेल से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले इशू हम डिस्कस करेंगे आज वुमेनोमिक्स से संबंधित। जापान में Womenomics रिफॉर्म्स आए, महिलाओं का पार्टिसिपेशन लेबर फोर्स में बढ़ा, इंडिया क्या लेसन सीख सकता है। दूसरा आर्टिकल यहां पे हिमालयन रीजन से संबंधित है और सबसे लास्ट में आर्टिकल UN Security Council से संबंधित। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आज के डिस्कशन में फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल जापान के Womenomics रिफॉर्म्स से संबंधित है और इंडिया क्या लेसन्स सीख सकता है। आप देखो सिलेबस में GS Paper 1 के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो जापान की जो पॉपुलेशन है ना, एजिंग पॉपुलेशन है, मतलब जापान की पॉपुलेशन बूढ़ी हो रही है। वहां पे देखो लाइफ एक्सपेक्टेंसी ना महिलाओं के लिए ऑलमोस्ट 86, 87 के आसपास है और मेन के लिए वहां पे लाइफ एक्सपेक्टेंसी 81, 82 के आसपास है। लेकिन जापान में ना टोटल फर्टिलिटी रेट 2.1 से काफी कम है, 1.3 के आसपास है। और आपको पता है अगर पॉपुलेशन को स्टेबल रखना है ना तो टोटल फर्टिलिटी रेट मतलब एक महिला अपने लाइफ में कितने बच्चों को जन्म देती है वो कम से कम 2.1 तो होनी चाहिए, तभी पॉपुलेशन स्टेबलाइज हो पाएगी। अगर 2.1 से ज्यादा है तो पॉपुलेशन ग्रो करेगी, अगर टोटल फर्टिलिटी रेट 2.1 से कम है तो मतलब पॉपुलेशन डिक्लाइन करेगी।
तो जापान में टोटल फर्टिलिटी रेट कितनी है? 1.3। मतलब जापान की पॉपुलेशन जो है वो कम हो रही है। पॉपुलेशन कम होने की वजह से वर्किंग एज पॉपुलेशन कम है, यानी काम करने वाले लोग कम हो रहे हैं, लेबर की शॉर्टेज है, और इसका इंपैक्ट जापान की इकोनॉमी पर भी काफी पड़ा है। तो ना जापान के पहले प्राइम मिनिस्टर हुआ करते थे शिंजो आबे, गोली मार के उनकी हत्या कर दी गई थी, एक दो साल पहले की बात है। तो वो ना कुछ रिफॉर्म्स लेके आए, अबेनोमिक्स। ये जो रिफॉर्म्स थे ना अबेनोमिक्स, ये जापान की इकोनॉमी की ग्रोथ रेट को इंक्रीज करने के लिए थे। जापान लंबे समय से स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट से जूझ रहा था, तो इनके पूर्व प्रधानमंत्री ये शिंजो आबे ये कुछ रिफॉर्म्स लेके आए इकोनॉमिक ग्रोथ रेट को इंक्रीज करने के लिए, और उसे बोला जाता है एबेनोमिक्स। अब देखो जापान के ये पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे ये बहुत सारे रिफॉर्म्स लेके आए थे, जिसमें से एक रिफॉर्म वुमेन सेंट्रिक था और उसी रिफॉर्म को बोला जाता है वुमेनोमिक्स। समझ गए? ये बहुत सारे रिफॉर्म्स लेके आए थे इकोनॉमिक ग्रोथ रेट को इंक्रीज करने के लिए, लेकिन जिसमें से एक रिफॉर्म वुमेन से संबंधित था और उसे बोला जाता है वुमेनोमिक्स, यानी वुमेन प्लस में इकोनॉमिक्स। रिफॉर्म देखो ये था, महिलाओं की पार्टिसिपेशन को अगर लेबर फोर्स में इंक्रीज किया जाए तो दोनों काम सर्व हो जाएंगे। एक तो देखो जेंडर इक्वालिटी की तरफ जापान आगे बढ़ेगा, दूसरा जापान में जो लेबर की शॉर्टेज है वो दूर हो जाएगी, क्योंकि महिलाएं पहले कम काम करती थी जापान में, अब वो लेबर फोर्स में ज़्यादा शामिल होने लगी हैं, ज़्यादा महिलाएं काम करने लगी हैं, तो लेबर की प्रॉब्लम भी सोल्व हो जाएगी। और ओवरऑल पर्पस जो है स्लो इकोनॉमिक ग्रोथ रेट को इंक्रीज करना, वो पर्पस भी सर्व हो जाएगा। तो ये है वुमेनोमिक्स। लेकिन क्वेश्चन ये उठता है क्या किया गया वुमेनोमिक्स में, मतलब महिलाओं की लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन इंक्रीज करने के लिए जापान में क्या किया गया और इसका क्या इंपैक्ट देखने को मिला। इंपैक्ट तो देखो अच्छा देखने को मिला, मतलब ये वुमेनोमिक्स जो पॉलिसी थी अच्छी साबित हुई, इसका पॉजिटिव रिजल्ट सामने आया जापान में। महिलाओं का लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन 2013 में 64.9% था, जो 2023 में बढ़ के 75.2% हो गया है। मतलब 30 लाख जो महिलाएं हैं लेबर फोर्स में एंट्री कर चुकी हैं, तो लेबर शॉर्टेज की जो प्रॉब्लम है कुछ हद तक सोल्व हुई है जापान में। अब क्वेश्चन ये उठता है कि आखिरकार जापान ने क्या किया, कौन से रिफॉर्म्स जापान लेके आया वुमेनोमिक्स में जिससे कि उनकी पार्टिसिपेशन बढ़ी लेबर फोर्स में। देखो सबसे ज्यादा जो जापान ने फोकस किया ना वो डे केयर कैपेसिटी पे फोकस किया। डे केयर कैपेसिटी, अब जैसे भारत का एग्जांपल लीजिए, महिलाएं ऑफिस क्यों नहीं जा पाती?
बड़ा रीजन ये है, बच्चे छोटे हैं, घर में हैं, अगर महिलाएं ऑफिस में चली गई तो फिर बच्चों का ख्याल कौन रखेगा। ये एक कल्चरल नॉर्म है ना हमारे देश में, क्या दूसरे देशों में भी, कि महिलाएं जो है वो घर का काम करेंगी और पुरुष जो है वो बाहर का काम करेंगे। ये जो स्टीरियोटाइपिंग है, इसकी वजह से हो ये जाता है कि महिलाएं घर रह के बच्चों की केयर करेंगी। लेकिन मान लीजिए डे केयर फैसिलिटी है नजदीक ही और ये भरोसा है महिलाओं को कि बच्चे का ख्याल वहां पे उस डे केयर फैसिलिटी में अच्छे से रखा जाएगा, तो वो अपने बच्चों को छोड़ सकती हैं उस डे केयर फैसिलिटी में और ऑफिस से आने के बाद बच्चे को वहां से ले सकती हैं। तो जापान में ना पहले डे केयर कैपेसिटी कम हुआ करती थी, 2012 में थी ये सिर्फ 2.2 मिलियन। हालात तो देखो ये थे, इवन वेटिंग लिस्ट थी डे केयर फैसिलिटी को अवेल करने के लिए ना जापान में वेटिंग लिस्ट थी। मान लीजिए सुजुकी कपल है, उन्होंने बच्चे को जन्म दिया, अब बच्चा हो गया एक साल का, अब बच्चे को डे केयर में छोड़ना है, नहीं है डे केयर फैसिलिटी, टाइम लगेगा, अभी दो साल का वेटिंग पीरियड है, ऐसे हालात थे। लेकिन जापान की सरकार ने डिसाइड किया कि इन्वेस्ट करते हैं, ज्यादा सेंटर्स ओपन करते हैं डे केयर फैसिलिटी वाले। तो 2018 में कैपेसिटी बढ़ के हो गई 2.8 मिलियन बच्चों की। और 2023 में तो जापान की सरकार ने यह अनाउंस किया, हम देखो डे केयर फैसिलिटीज में ना और भी अनाउंस करेंगे, 26 बिलियन डॉलर्स हम और लगाएंगे ताकि और ज्यादा बच्चों की केयर की जा सके। अब जितना ज्यादा बच्चों की केयर सेंटर्स होंगे उतना ज्यादा महिलाएं फिर वर्कफोर्स को ज्वाइन करेंगी। तो ये पहला स्टेप है डे केयर कैपेसिटी को एक्सपेंड करना। अब दूसरा step, gender neutral parental leave. अभी देखो हमारे देश में जैसे बच्चे के जन्म पे मैटरनिटी लीव कितने वीक्स की मिलती है, 26 वीक्स की, है ना, और पैटर्निटी लीव हमारे देश में मिलती है 15 दिनों की। लेकिन जापान में ना पैटर्निटी लीव कितने दिनों की है, 52 वीक्स की, और मैटरनिटी लीव कितनी, 58 वीक्स की। मतलब फादर भी बच्चे के जन्म पे 52 वीक्स की लीव ले सकते हैं। तो अब मतलब बच्चे को संभालना एक सरकार की तरफ से मैसेज है, सिर्फ महिलाओं का काम नहीं है बल्कि पुरुषों का भी काम है। पुरुष ये नहीं कह सकते कि हमें डायपर चेंज नहीं करने आते, बावन हफ्ते बहुत हैं, सीख लो भाई। नेक्स्ट है act on promotion of women participation. अब देखो जापान की सरकार ने एक काम क्या किया, अलग अलग कंपनीज को ना सर्टिफिकेट देने स्टार्ट कर दिए। सर्टिफिकेट का नाम था इरुबोसी सर्टिफिकेशन। इरुबोसी सर्टिफिकेशन में ना स्टार्स दिए जाते हैं। अगर मान लीजिए कोई कंपनी है एबीसी, उसने ना बढ़िया काम किया है महिलाओं के लिए, फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर्स की व्यवस्था की है, इसके अलावा डाइवर्सिटी है एम्प्लॉइज में, मतलब 50% मैन है, 50% महिलाएं हैं, पे में गैप नहीं है, जितनी सैलरी महिलाओं को मिलती है उतनी पुरुषों को मिलती है। तो एबीसी कंपनी ने सब अच्छा अच्छा काम किया तो उसे फाइव स्टार मिलेगा। कोई और कंपनी है एक्स वाई जेड, उसने थोड़ा सा कम काम किया है महिलाओं के लिए तो उसे फोर स्टार मिल जाएगा। तो ये जो सर्टिफिकेशन है ना, जापान में काफी मायने रखती है। जिसके पास में इरुबोसी सर्टिफिकेशन में फाइव स्टार है, वो कंपनी, उस कंपनी की रेपुटेशन अच्छी है, समझे? मतलब ब्लैक बेल्ट से भी ज्यादा रेपुटेशन है इसकी। तो इस वजह से और ज्यादा कंपनीज जो हैं वो जागरूक हुई और उन्होंने वुमेन एम्प्लॉइज के लिए अच्छे स्टेप्स लिए। नेक्स्ट पॉइंट, देखो जी ट्वेंटी कंट्रीज की अगर बात करें ना, इंडिया और जापान में जेंडर गैप सबसे ज्यादा है अनपेड केयर में। अनपेड केयर समझते हो ना, जैसे घर में बच्चों का ख्याल रखना, खाना बनाना। अब परंपरागत रूप से पैट्रियार्की के कारण महिलाएं ये काम करती हैं। अब इन कामों के लिए उन्हें पैसे थोड़ी ना मिलते हैं, ये अनपेड केयर है। तो जापान में जहां अनपेड केयर महिलाओं के द्वारा 5.5 टाइम्स की जाती है एज कंपेरिजन टू मैन, और इंडिया में अनपेड केयर 8.4 टाइम्स महिलाओं के द्वारा की जाती है एज कंपेरिजन टू मैन। अगर देखो इस काम की वैल्यू निकालें इकोनॉमी के सेंस में, तो इंडिया में ये 15 से 17% ऑफ जीडीपी निकल के आएगा, और जापान में अगर वैल्यू निकालें तो 20% ऑफ जीडीपी ये निकल के आएगा, जो महिलाएं काम करती हैं लेकिन उसका कोई पैसा नहीं मिलता घर में। अब बात करते हैं इंडिया के लिए क्या लेसन्स हैं। सबसे बड़ा लेसन इंडिया के लिए ये है, आप डोमेस्टिक और केयर वर्क में जब इन्वेस्ट करोगे ना, जैसे डे केयर सेंटर्स ज़्यादा ओपन किए जापान में, तो उसका पॉजिटिव रिजल्ट सामने आएगा। तो सरकार को इस चीज़ में इन्वेस्ट करना चाहिए डे केयर फैसिलिटीज़ में। Next, changing perception around social norms. देखो लोगों की जो परसेप्शन है ना वो जरूर बदलनी होगी। अब बेशक जापान में 52 वीक्स की लीव प्रोविजन है फादर के लिए, पैटर्निटी लीव का प्रोविजन है, अगर उसे फादर अवेल ही नहीं करेंगे तो फायदा क्या? तो मतलब नॉर्म्स चेंज करने बहुत जरूरी हैं, स्टीरियोटाइपिंग चेंज करनी जरूरी है, माइंडसेट चेंज करना जरूरी है, इवन एम्प्लॉयर का भी। एम्प्लॉयर जब महिलाएं मैटरनिटी लीव या फिर फादर पैटर्निटी लीव लेते हैं ना, तो एम्प्लॉयर नैरो माइंडसेट से ना देखें, ब्रॉडर माइंडसेट से देखें कि ये देश के लिए जरूरी है, ये चीज एंकरेज करें। एम्प्लॉयर फ्लेक्सिबल रहें महिलाओं के साथ कि हाँ आपके लिए फ्लेक्सिबल वर्किंग आवर्स हैं, हम समझते हैं कि आप डे केयर में भी टाइम स्पेंड कर रही हैं। तो माइंडसेट चेंज होना जरूरी है।
और बात करें, देखो जापान ने सिर्फ डे केयर फैसिलिटी में नहीं इन्वेस्ट किया। अब कई बार जैसे महिलाएं हैं वो एल्डर्स की भी केयर करती हैं, घर में कोई बीमार है उनकी भी केयर करती हैं, तो इन सब चीज़ों में जापान की सरकार ने इन्वेस्ट किया है। इवन एल्डर केयर फैसिलिटीज़ में भी इन्वेस्ट किया है। जापान ने इन चीज़ों में प्राइवेट सेक्टर की इन्वेस्टमेंट को भी इंसेंटिवाइज किया है। समझ गए कि ज़्यादा से ज़्यादा प्राइवेट कंपनीज आगे आएँ डे केयर फैसिलिटीज़ में इन्वेस्ट करने के लिए, एल्डर केयर फैसिलिटीज़ में इन्वेस्ट करने के लिए। हमारे देश में भी जो एल्डर्स की पॉपुलेशन है वो देखो 2050 आते आते 20% ऑफ टोटल पॉपुलेशन हो जाएगी। तो सरकार को ना पहले से तैयारी करके रखनी चाहिए, एल्डर केयर फैसिलिटीज़ में इन्वेस्ट करना चाहिए। अब इसके बाद पॉइंट्स आते हैं, वुमेनॉमिक्स क्यों जरूरी है। वो इसलिए जरूरी है, देखो ट्रेडिशनली ना डिवाइडेड रोल रहा है मैन और वुमेन का। ये मान लिया जाता है समाज के द्वारा कि मैन बाहर जाके कमाएगा और वुमेन घर में फैमिली की देखभाल करेगी और घर चलाएगी। लेकिन देखो क्वेश्चन ये उठता है, क्या महिलाओं की एस्पायरेशन नहीं है कि वो भी घर से निकल के अपने पोटेंशियल को रीच करें? क्या सिर्फ मैन का काम है कि वो इकोनॉमी में कंट्रीब्यूट करें? क्या महिलाओं का काम नहीं है? एक छोटी बच्ची से पूछा जाता है, छोटी बच्ची पूछती है अपनी मदर से कि मैं बड़े होके क्या बन सकती हूँ। मदर कहती है आप कुछ भी बन सकते हो, लेकिन बाद में पता लगता है शादी के बाद उसे सिर्फ घर में रहना है और कुछ नहीं बनना है। इसके बाद ना राइटर एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट बोलते हैं। अब देखो आपको ये लगेगा जितनी ज़्यादा महिलाएं एजुकेशन प्राप्त करेंगी उतनी ही ज़्यादा महिलाओं का लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन होगा, लेकिन देखो ऐसा नहीं है। यहाँ पे ना यू कर्व देखने को मिलता है। यू कर्व मतलब अगर देखो महिलाएं कम पढ़ी लिखी हैं तो वो छोटे काम ज़्यादा कर लेंगी, जैसे खेतों में काम करना या फिर डोमेस्टिक हेल्प का काम करना, ऐसा देखने को मिलता है। लेकिन महिलाओं ने मान लीजिए 12वीं पास कर ली या फिर ग्रेजुएशन कर ली, लेकिन सिंपल बीए की डिग्री है, जब महिलाएं इतना पढ़ लेती हैं ना तो फिर बल्कि ना लेबर फोर्स में पार्टिसिपेट करने की संभावना कम हो जाती है बढ़ने के बजाय। वो देखो इसलिए क्योंकि महिलाओं को ना पढ़ाई के हिसाब से जॉब्स नहीं लग पाती, जॉब्स नहीं मिल पाती, और डोमेस्टिक वर्क या फिर खेतों में काम कर-, करने नहीं देते घर वाले, और महिलाएं खुद भी नहीं करना चाहती इतना पढ़ाई करने के बाद में। तो ये जो स्टेज है ना कि थोड़ा बहुत महिलाएं लिख, पढ़ लिख गई, तो इस स्टेज में बल्कि लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन कम हो जाता है। लेकिन मान लीजिए महिलाओं ने प्रोफेशनल डिग्री कर ली, एमबीबीएस कर ली या फिर बीटेक कर ली, तो फिर लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन ज़्यादा होता है महिलाओं का। इसलिए यू कर्व है। यू कर्व मतलब अगर कम पढ़ी लिखी महिलाएं तो लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन ठीक ठाक, अगर पढ़ाई इंटरमीडिएट है तो फिर लेबर फोर्स में पार्टिसिपेशन कम।
और अगर मान लो पढ़ाई ज़्यादा ही है, प्रोफेशनल डिग्री है, तो फिर फिर से महिलाओं का पार्टिसिपेशन लेबर फोर्स में ज़्यादा। तो ये जो है यू कर्व फेनोमेनन देखने को मिलता है। लास्ट में राइटर ना फाइव पिलर स्ट्रेटजी बताते हैं इंडिया के लिए। सबसे पहले आप gender neutral and paternity leave policies लेके आओ, यानी मैन के लिए भी पैटर्निटी लीव का प्रोविजन होना चाहिए। अभी है पंद्रह दिनों का, लेकिन जेंडर न्यूट्रल होना चाहिए, जितने दिनों की महिलाओं की उतने ही मैन की भी, ताकि मैन जो है घर के काम में, बच्चे की केयर में अपनी वाइफ्स का हाथ बटाएं। Next, subsidies for availing providing care services. अब मान लीजिए कोई पर्सन है, वो डे केयर सर्विस स्टार्ट करना चाहता है, मनीषा है, Manisha day care service start करना चाहती है, सरकार उसको इंसेंटिव दे, सरकार बोले कि ठीक है आपको हम टैक्स में छूट देंगे, आप करिए स्टार्ट, तो इससे ज़्यादा से ज़्यादा डे केयर सर्विसेज ओपन होंगी। नेक्स्ट, इवन देखो सरकार के साथ साथ ना प्राइवेट सेक्टर इन्वेस्टमेंट को एंकरेज करना चाहिए सरकार को केयर इंफ्रास्ट्रक्चर एंड सर्विसेज में। केयर वर्कर्स को स्किल ट्रेनिंग दी जाए और लास्ट में केयर सर्विसेज और इंफ्रास्ट्रक्चर में ना क्वालिटी का एश्योरेंस होना चाहिए। अगर पेरेंट्स को ये लगेगा इंडिया में कि हमारे बच्चे की देखभाल सही नहीं होगी उस डे केयर सेंटर में, तो फिर आपको पता है फिर तो पेरेंट्स बच्चे छोड़ेंगे ही नहीं। काफ़ी इमोशनल कनेक्ट होता है, आपको भी पता है। तो बेसिकली ये पांच पिलर स्ट्रेटेजी राइटर बताते हैं, जापान से हम ये सब सीख सकते हैं। अब चलते हैं आगे। इसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल हिमालय से संबंधित है। फोकस लद्दाख पे है, लेकिन वैसे पूरा आर्टिकल हिमालयाज के बारे में है। आप GS Paper सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। लद्दाख से संबंधित हमने एक कॉम्प्रिहेंसिव आर्टिकल डिस्कस किया था ऑलमोस्ट दस दिन पहले। सोनम वांगचुक, इन्होंने 21 दिनों तक आमरण अनशन किया अपनी मांगों को लेके, हमने डिटेल से डिस्कस किया था। राइटर कहते हैं लद्दाख जो है ना तीन देशों के बीच में आता है, इंडिया, चाइना, पाकिस्तान। हाइट है 11,500 फीट। 97% जो लोग रहते हैं ना वो इंडिजिनस ट्राइब्स के हैं और इनमें से कई तो ऐसे हैं जो पास्टरल लाइफ अभी भी जीते हैं, जैसे अपने पशुओं को इधर से उधर लेकर जाना, भेड़ चराना, सिंपल लिविंग अभी भी जारी है लद्दाख में। देखो वैसे लद्दाख काफी समय से चर्चा में है इंडिया चाइना के बीच बॉर्डर डिस्प्यूट के कारण, लेकिन देखो लद्दाख इसके अलावा क्लाइमेट चेंज के नेगेटिव इंपैक्ट से जूझ रहा है, जैसे floods, droughts, landslides, green green house gases और दूसरे पोल्यूटेंट्स। इन पे थोड़ी कम चर्चा होती है। हिमालयन रीजन में ना पंद्रह हजार ग्लेशियर्स हैं। कई बार ना थर्ड पोल भी कहते हैं हिमालयाज को, वर्ल्ड का थर्ड पोल है। और स्प्रिंग और समर में ये जो ग्लेशियर्स है ना काफी तेजी से पिघल रहे हैं। इन्हीं ग्लेशियर से पानी मिलता है इंडस नदी को, गंगा नदी को, ब्रह्मपुत्र नदी को और काफी सारी नदियों को। लेकिन ये जो ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं ना क्लाइमेट चेंज के कारण, अब देखो इससे यहाँ पे जो लोग रहते हैं और जो इन नदियों का फायदा उठाते हैं, नदियों से पानी लेते हैं, दोनों की जो लाइफ है ना खतरे में आ सकती है भविष्य में, यानी आने वाले समय में।
2008 में वैसे सरकार ने national action plan on climate change में आठ मिशंस लॉन्च किए थे, जिनमें से एक था national mission for sustaining the Himalayan ecosystem. Department of science and technology ने यह कहा था उस समय, हमारा जो ऑब्जेक्टिव है इस मिशन का, national mission for sustaining the Himalayan ecosystem का, हम ना वल्नरेबिलिटीज एक्सेस करेंगे कि हिमालयन रीजन को ना किन चीजों से खतरा है और फिर उन्हें एड्रेस करके हम हिमालयन इकोसिस्टम की हेल्थ को रिस्टोर करने की कोशिश करेंगे। लेकिन अब देखो ये मिशन पूरी तरह से इग्नोर कर दिया गया है। आजकल इस मिशन पे कोई चर्चा नहीं होती, सरकार चेंज हो चुकी है जाहिर तौर पे। लद्दाख जब यूनियन टेरिटरी बना ना 2019 में, उसके बाद तो देखो कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स की बाढ़ आ गई, ब्रिजेस, रोड को चौड़ा करना, टनल्स बनाना, रेलवे लाइंस, बड़े बड़े solar projects, state of the art airport terminal का निर्माण चल रहा है ताकि टूरिज्म को बूस्ट किया जा सके। एग्जाम्पल्स हैं देखो, 14.15 किलोमीटर का जोजिला टनल, 230 किलोमीटर का Kargil junction national highway project, 11 gigawatt का सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट जो देखो चंगथंग रीजन में 20,000 एकड़ में फैला हुआ है। 2023 में Ladakh industrial land allotment policy भी आई ताकि लद्दाख को एक अट्रैक्टिव डेस्टिनेशन के तौर में डेवलप किया जा सके, यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए इन्वेस्टमेंट आए। बीआरओ और एनएचआईडीसीएल, पूरा नाम है national highway and infrastructure development corporation, ये दोनों बॉडीज मेनली लद्दाख में इंफ्रास्ट्रक्चर का काम कर रही हैं। अगर आप एनएचआईडीसीएल की वेबसाइट पे जाओगे ना तो ये लिखा मिलेगा, नॉर्थ ईस्ट रीजन में, जम्मू एंड कश्मीर के स्ट्रेटेजिक एरियाज में, लद्दाख में, उत्तराखंड में, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड्स में नेशनल हाईवेज और दूसरे इंफ्रास्ट्रक्चर के प्रोजेक्ट्स डेवलप करना। राइटर बोलते हैं ये सारे वो रीजन्स हैं जहां पे इकोसिस्टम काफ़ी ज़्यादा फ्रेजाइल है और यहाँ पे ये जो सारे जो रीजन्स हैं ना, ये क्लाइमेट चेंज रिलेटेड डिजास्टर्स से काफ़ी ज़्यादा वल्नरेबल हैं, खतरा काफ़ी ज़्यादा है इन सभी रीजन्स को। और देखो सबसे ज़्यादा हैरानी की बात पता क्या है, और हैरानी की बात जानते हो क्या है? देखो अलग-अलग जो गवर्नमेंट बॉडीज है ना, वो इतना तेजी से हिमालयन रीजन में प्रोजेक्ट्स को सैंक्शन कर रही हैं, लेकिन ये भी नहीं देखती कि पास्ट में डिजास्टर्स के कितने एग्जाम्पल्स हैं। जैसे देखो 2013 में उत्तराखंड त्रासदी आई थी, केदारनाथ में 6000 लोगों की जान चली गई थी। 2023 में जनवरी में जोशीमठ में डिजास्टर हुआ। नवंबर 2023 में यानी पिछले साल के अंत में सिल्की मारा टनल प्रोजेक्ट में 41 मजदूर फंस गए थे, पूरे वर्ल्ड में ये घटना फेमस हो गई थी।
तो इस चीज़ पर ध्यान नहीं देती अलग अलग गवर्नमेंट बॉडीज प्रोजेक्ट को सैंक्शन करने से पहले। उत्तराखंड, जहां पे देखो कई सारी डिजास्टर आई हैं 2000 के बाद से, बल्कि ना सुप्रीम कोर्ट ने ना एक एक्सपर्ट कमेटी गठित की और इवन ये भी सजेस्ट किया कि चार धाम में यात्रा करने वाले यात्रियों की जो संख्या है उसे लिमिट किया जाए, कैरिंग कैपेसिटी के हिसाब से होनी चाहिए। कैरिंग कैपेसिटी मतलब कोई जगह है वहां पे इकोसिस्टम कितने टूरिस्ट को सपोर्ट कर सकता है विदाउट डिग्रेडेशन। तो कैरिंग कैपेसिटी की भी बात होने लगी कि इतने ज़्यादा टूरिस्ट जाएंगे तो इकोसिस्टम को नुकसान पहुंचेगा, लेकिन कोई एक्शन नहीं। उसके बाद तो बल्कि टूरिस्ट की संख्या बढ़ी ही है, कम नहीं हुई है। कुछ एक्सपर्ट्स कमेटी ने यह भी सजेस्ट किया कि पैराग्लेशियल जोन में कोई हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट ना सेटअप किया जाए। जब देखो ट्रेजेडी हो जाती है ना तो असली कीमत जानते हो किन्हें चुकानी पड़ती है? गरीब लोगों को, माइग्रेंट वर्कर्स को, लोकल रेजिडेंट्स को, टूरिस्ट को या फिर पिलग्रिम्स को। लेकिन वो गवर्नमेंट बॉडीज जिन्होंने प्रोजेक्ट्स को सैंक्शन किया, क्या उनको कोई कीमत चुकानी पड़ती है? आंसर है नो। क्या वो लोग जिन्होंने प्रोजेक्ट को एग्जीक्यूट किया, क्या उनको कोई कीमत चुकानी पड़ती है? आंसर है नो। लास्ट में राइटर बोलते हैं कंक्लूजन में, देखो क्लाइमेट चेंज एक्टिविस्ट काफी हल्ला मचाते हैं, जोर शोर से इश्यूज को उठाते हैं, कई सारी एक्सपर्ट कमेटी की रिपोर्ट्स ने सावधान रहने के लिए कहा है, लेकिन इनकी जो रिपोर्ट्स हैं उन पे धूल चढ़ रही है। अभी भी प्रोजेक्ट सैंक्शन करने से पहले कोई रिस्क असेसमेंट नहीं किया जाता, क्या रिस्क है प्रोजेक्ट को यहाँ पे डेवलप करने से, क्या सेफ्टी मेजर्स लेने की आवश्यकता है, क्या यहाँ पे भूकंप आएगा तो इसका क्या असर होगा, कोई सिस्मिक एनालिसिस नहीं किया जाता और बड़े-बड़े जो प्रोजेक्ट्स हैं वो हिमालयन रीजन में इस्टाब्लिश हो रहे हैं। देखो डेवलपमेंट के नाम पे हम हिमालयन इकोसिस्टम और बायोडाइवर्सिटी में जो ये कमजोर बैलेंस है इसको नहीं बिगड़ने दे सकते। तो इसलिए ये सरकार को इंश्योर करने की आवश्यकता है कि जो लोग हिमालयन रीजन में रह रहे हैं ना, वो हमेशा डर के साये में ना जिए, कब कोई डैम टूट गया, कब लैंडस्लाइड्स आने की वजह से घर टूट जाएंगे, उन्हें हमेशा डर के साये में जीने से रोका जा सकता है अगर डेवलपमेंट थोड़ा सोच समझ के आए, रिस्क एनालिसिस और बाकी तमाम तरह के एनालिसिस करके आए। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया, चलते हैं आगे। इसके बाद next article United Nations Security Council से संबंधित है। आप सिलेबस में GS Paper सेकंड के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। देखो आज के समय में ना वर्ल्ड में बहुत ज़्यादा इंस्टेबिलिटी है, सिक्योरिटी पहले से काफ़ी सिक्योरिटी सिचुएशन पहले से काफ़ी ज़्यादा खराब हुई है और बहुत युद्ध चल रहे हैं।
एग्जाम्पल्स जानना चाहोगे? आपको पता है, जहां देखो यूक्रेन और रशिया के बीच में युद्ध तीसरे साल में एंटर कर गया है, गाजा गाजा में इजराइल और हमास के बीच युद्ध सातवें महीने में एंटर कर गया है, येमेन की सिचुएशन, सूडान की situation, Libya, Iraq, Afghanistan, Syria, इन सब देशों में सिचुएशन ज़्यादा अच्छी नहीं है, सिक्योरिटी सिचुएशन काफ़ी ख़राब है। और आर्मेनिया और अजरबैजान में कन्फ्लिक्ट है नागोर्नो काराबाख रीजन को लेके, और पैसिफिक रीजन में भी कोल्ड वार देखने को मिल रहा है, एक तरफ चाइना के एलाई कंट्रीज और दूसरी तरफ यूएसए के एलाई कंट्रीज। देखो ऐसा तो है नहीं कि मानव सभ्यता ने युद्ध नहीं देखे हैं। मानव सभ्यता का अगर इतिहास उठा के देखें तो हर एक स्टेज पे युद्ध देखने को मिले हैं, लेकिन ऐसा लगा कि शायद ना सेकेंड वर्ल्ड वार के ख़त्म होने के बाद अब इंसान जो है वो सिविलाइज हो गया है, स्टेबिलिटी चाहता है और अपनी पास्ट गलतियों से सीख गया है। सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद यूएन को इस्टाब्लिश किया गया था 24 अक्टूबर 1945 को, क्योंकि यूएन से पहले वाली जो बॉडी थी ना लीग ऑफ नेशंस, वो फेल हो गई थी, युद्ध को प्रिवेंट नहीं कर सकी थी। तो इस बॉडी को ख़त्म करके यूएन इस्टाब्लिश किया गया था ताकि आने वाली जनरेशन्स को वार के प्रकोप से बचाया जा सके। और देखो जब एक कोई इंटरनेशनल बॉडी इस्टाब्लिश की जाएगी पीस इस्टाब्लिश करने के लिए, तो जाहिर तौर पे जो बड़े-बड़े देश होंगे, मेजर कंट्रीज, उनका तो रोल होगा ही। तो उस समय ना U, US, Britain, France, China, Russia, इनको वीटो पावर्स दिए गए थे और इस पर सहमति बनी याल्टा कॉन्फ्रेंस में फरवरी 1945 में कि ये देश जो हैं वो यूएन में पावर शेयर करेंगे Security Council में, यानी इनको वीटो मिलेगी। अगर थ्योरी की बात करें तो ये कह सकते हैं कि सैन फ्रांसिस्को जो कॉन्फ्रेंस आयोजित हुई थी ना, इस कॉन्फ्रेंस में UN Security Council को काम दिया गया था कि आपको पूरे वर्ल्ड में पीस मेंटेन करनी है, सिक्योरिटी मेंटेन करना है, यानी विभिन्न देशों के बीच में कन्फ्लिक्ट्स को प्रिवेंट करना है और शांति स्टैब्लिश करवानी है। काम बड़ा था Security Council के लिए, इसी वजह से ना UN Security Council एकमात्र यूएन की बॉडी है जिसमें अगर कोई रेजोल्यूशन पास होता है ना तो वो बाइंडिंग होता है। बाकी तो यूएन की बॉडीज में कोई भी रेजोल्यूशन पास हो जाए वो नॉन बाइंडिंग होता है, लेकिन Security Council में सिचुएशन अलग है। तो Security Council को पावर दी गई कि आप पीस कीपिंग ऑपरेशंस को अप्रूवल दे सकते हो, किसी देश के ऊपर इंटरनेशनल सैंक्शंस लगाने हैं तो आप अप्रूवल दे सकते हो, अगर किसी देश के खिलाफ में एक्शन लेना है, मिलिट्री एक्शन, तब भी आप अप्रूवल दे सकते हो। ये सारी पावर्स UN Security Council को दी गई थी। लेकिन देखो सबसे बड़ी गलती ये की पावर को शेयर कर दिया पांच मेजर कंट्रीज के बीच में। तो एक फेमस कोट है, shared power is diminished power. Marie Jose Theriault का ये कोट है, अगर पावर को शेयर कर दिया तो इसका मतलब पावर को आपने खत्म कर दिया।
राइटर कहते हैं सिचुएशन तो देखो इवन इससे भी खराब है। ये पांच देश जिनको वीटो पावर मिली ना, बोला गया शुरुआत में कि ये एब्सोल्यूट पावर है, लेकिन अब ना उनकी ये पावर हेल्पलेस पावर हो गई है सिर्फ एक चीज के कारण, वो है वीटो पावर। कैसे वीटो पावर कोई भी एक्शन लेने ही नहीं देती UN Security Council में, हम एग्जाम्पल की सहायता से समझते हैं। जैसे देखो रशिया यूक्रेन के बीच में युद्ध चल रहा है, Security Council में ना कई बार रेजोल्यूशंस आए रशिया के खिलाफ एक्शन लेने के लिए या फिर युद्ध सुलझाने के लिए, लेकिन रशिया हमेशा अपनी वीटो पावर का यूज कर लेता है और वो रेजोल्यूशन पास नहीं हो पाता। इसराइल हमास के बीच में युद्ध चल रहा है गाजा में, अनेकों बार रेजोल्यूशंस आए इसराइल के खिलाफ एक्शन लेने के लिए, युद्ध को रोकने के लिए, लेकिन हर बार यूएसए अपनी वीटो पावर का इस्तेमाल कर लेता है और इसराइल के अगेंस्ट रेजोल्यूशन पास होने से रोक देता है। मतलब वीटो पावर की वजह से ये Security Council जो है पूरी तरह से ठप हो गई है, काम ही नहीं कर रही है। पहले भी लेके देखो चिंता थी इस वीटो पावर को लेके। अप्रैल 1945 में पहली बार ये इशू रेज किया गया था सैन फ्रांसिस्को में कि भाई वीटो पावर का प्रोविजन मत कीजिए, लेकिन सिचुएशन ये आ, आ गई थी कि अगर वीटो पावर नहीं दोगे तो चार्टर आएगा ही नहीं यूएन का। तो फिर उन देशों ने सोचा कि कम से कम यार वीटो पावर दे देते हैं, बॉडी बने तो सही, यूएन का चार्टर आए तो सही। लेकिन देखो जो डर था ना उस समय कुछ एक्सपर्ट्स का, वो बिल्कुल सही साबित हुआ। कई कई फॉरेन मिनिस्टर्स तो ना बहुत ज़्यादा कुख्यात रहे हैं इतनी ज़्यादा वीटो का इस्तेमाल करने के लिए। जैसे सोवियत यूनियन में ना एक फॉरेन मिनिस्टर थे एंद्रेई ग्रोमेको, इन्होंने इतनी बार वीटो का इस्तेमाल किया, हर छोटे छोटे इशू पे ये Security Council में वीटो का इस्तेमाल किया करते थे और कोई डिसीजन लेने ही नहीं देते थे Security Council को। अभी ना मैक्रोन ने ये बोला, ये जो बॉडी है ना UN Security Council, अभी कोई यूजफुल सॉल्यूशंस नहीं प्रोड्यूस कर रही है। एक जर्मन ने तो ये भी कह दिया ये स्लीपिंग ब्यूटी है जो इंतजार कर रही है कोई आके किस करेगा और उठाएगा। मतलब ये कीवर्ड्स आप इस्तेमाल कर सकते हो UN Security Council में के बारे में जब आंसर राइटिंग या ऐसे में कुछ लिखना हो। 79 इयर्स की जल्द ही ये बॉडी होने वाली है। अब कुछ देश बोलते हैं फंडामेंटल रिफॉर्म्स आने चाहिए, जैसे कुछ नए देशों को ऐड कर दिया जाए, जैसे इंडिया, जापान, जर्मनी, ब्राजील। कुछ देश ये बोलते हैं कि वीटो पावर खत्म कर दी जाए। पता देखो सभी देशों को है कि बॉडी अब कोई काम की नहीं है, लेकिन कोई रिफॉर्म लाने के लिए तैयार नहीं है। शायद उम्मीद नहीं है उनको कि रिफॉर्म नहीं आएंगे इस बॉडी में, क्योंकि वर्ल्ड जो है बटा हुआ है। रशिया चाइना एक तरफ है, यूएस यूके फ्रांस और दूसरे बड़े देश दूसरी तरफ हैं। तो ऐसी पोलराइजेशन के समय में रिफॉर्म नहीं आ सकते UN Security Council में। इसी वजह से शायद एक्सपर्ट्स ने इस बॉडी पे ध्यान देना ही छोड़ दिया है।
लेकिन देखो कोई तो बॉडी चाहिए ना वार्स को प्रिवेंट करने के लिए। अगर UN Security Council नहीं तो और कौन सी बॉडी? जब तक देखो कोई और बॉडी नहीं आ जाती, कम से कम इसी बॉडी को इंपावर किया जाए, इसी बॉडी को ठीक किया जाए। अगर ऐसा नहीं होगा तो फिर तो देखो लॉ ऑफ जंगल चलेगा, मतलब कोई इंटरनेशनल बॉडी नहीं है पीस मेंटेन करने के लिए, फिर तो पावरफुल कंट्री छोटे कंट्रीज को दबाएंगे, ऐसा ही चलता रहेगा जैसा जंगल में चलता है। पावरफुल जानवर छोटे जानवर को दबा देता है, मार देता है, उसी प्रकार से विभिन्न देशों के बीच में सिचुएशन चलेगी अगर कोई इंटरनेशनल बॉडी नहीं होगी तो। तो ये पूरा आर्टिकल हमने डिस्कस किया। चलते हैं आगे, क्वेश्चंस देख लीजिए जो आपको अटेम्प्ट करने हैं। दो क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने हैं। एक तो देखो वीटो पावर से संबंधित है और दूसरा क्वेश्चन वुमेनोमिक्स से संबंधित है। जापान के वुमेनोमिक्स से इंडिया क्या लेसन सीख सकता है और क्या चैलेंजेस हैं, उसके बाद में कॉम्प्रिहेंसिव अप्रोच भी एड्रेस करनी है। तो दो क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कीजिए। ये थी हमारी आज की डिस्कशन। कल मिलते हैं फिर से एक ज़बरदस्त डिस्कशन के साथ। तब तक बढ़िया से पढ़िए, अपना ख्याल रखिए। Thank you, thank you very much for discussion.